हाई फ्रेंड्स इट्स मनीश और निफ्टी पेडिक्शन के आज की वीडियो में आप सब का स्वागत है फ्रेंड्स इस एनलिसिस को लास्ट तक जरूर देखेगा क्योंकि लास्ट वीक बहुत बड़ी ग्रावर देखने को मिली है बजार में जिसकी वज़े से बहुत पैनिक है और ये वीडियो आपनों के हल्प करने वाली है मैं आज डेली और वीकली अनलिसिस हर हफ्ते की तरह हैं साथ में ही करने वाला हूँ इसलिए आज की अनलिसिस बहुत इंपोर्टेंट होगी लास्ट तक जरूर देखेगा लेकिन सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि फ्राइडे के दिन का कारोबार निफ्टी में कैसा रहा दोस्तों बजार ने गैब डाउन ओपनिंग दी 17,442 पे और 17,445 पे क्या पैटन मनाया डे ओपन डे हाई सेम और उसके बाद बड़ा फॉल दिया 17,325 का दोस्तों ये जो पैटन है मैं इसके बारे में हमेशा बोलता हूँ कि जिस दिन भी ये पैटन फॉर्म होता है बजार डिरेक्शनल मूव देते हैं और रिवर्सल प्ले बिलकुल भी नहीं करना चाहिए ऐसे बजार में और बड़ा फॉल आता है नीचे की तरफ दोस्तों बजार ने हमें कोई फ्राइडे को ट्रेड नहीं दिया क्योंकि डारेक्ट गेपडाउन ओपनिंग होई जैसे बैंक निफ्टी में हमने टार्गेट सेट किया था वही सेम जगे जाकर निफ्टी का भी जो 17,450 का टार्गेट था निफ्टी भी 17,450 पर खुल गया और हमने तो इंजॉय किया फ्राइडे की दिन कोई ट्रेड नहीं किया तो उमीद है आप लोगोंने भी रेस्ट किया होगा अब शांती से हम लोग एनलिसिस कर सकते हैं विकेंड में लोगोंने लॉस उठाया और अब लोग परशान हैं मंडे को क्या होगा क्या नहीं होगा कई लोगोंने पोजिशन कैरी भी कर ली होगी 90 पॉइंट माइनस दिख रहा है SGX निफ्टी लेकिन अब हम आगे की बात करते हैं समझने की कोशिश करते हैं कि अब बजार कैसे लग रहे हैं क्या हो सकता है मंडे को क्या हो सकता है नेक्स वीक तो सबसे पहले हम लोग वीकली अनलिसिस करते हैं मैंने इसलिए स्क्रीन पे वीकली चार्ट खोल रखा है वीकली चार्ट जो है previous week के अंदर अंदर ही हुई है, तो ये क्या signal दे रहा है कि बजार ना तो bullish है ना bearish है, लोग खाम गई, bearish हो गई, डूप गया, या बहुत बढ़िया market है, दोनों तरफ उचल रहे हैं, लेकिन बजार अभी range में है, ना उपर ना नीचे, फिलाहल इस weekly closing के according, weekly chart के according, अब हम लोग छोटे time frame पे आते हैं, फिर हम देखते हैं कि ये luck क्या रहा है, अब ये daily chart है friends, daily chart पे क्या किया बजार ना, daily chart पे बहुत बड़ा gap down हुआ, और gap बना हुआ है, bank nifty की तरह है, और nifty क्या कर रहा है, वो bank nifty को follow कर रहा है, हमने last analysis में वी बात बोली थी, कि अब bank n nifty करेगा, क्योंकि bank nifty lead कर रहा है, और bank nifty ने recovery नहीं दी, यहाँ पर नीचे से recovery आई, positive signal मिला, तो यहाँ एक और pattern मन गया, वो क्या है, इंटर market divergence, अब इंटर market divergence कैसे काम करता है, अब अगर bank nifty weak है, तो वो nifty को नीचे घचिट लेगा, इसी तरीके से काम करता है, अब bank nifty है, weak nifty के comparison में, क्योंकि वो recover नहीं हुआ, लेकिन अगर bank nifty उपर निकल गया, और उपर का gap फिल करने गया, तो वो भी nifty को साथ में लेके जाएगा, दोनों मिलके gap फिल करेंगे, डेली चार्ट पे आप एक चीज और नजर रखिए, कि आप 17 सर्वरी की candle देखो, 17 सर्वरी की candle भी almost इसी तरीके की बनी थी, हालाकि इतना बड़ा gap down नहीं था, लेकिन वहाँ भी same ये reversal pattern मनाया, फिर अगले दिन उसे break करने की कोशिश करी, फेल हो गया, और फिर reversal, pullback और फिर उपर का जो 17800 का target है, उसने वो achieve कर लिया, जो हमारा resistance point था, ठीक है friends, अवरली चार्ट के उपर अभी आपको ले के चलते हैं, क्योंकि अब अवरली चार्ट भी बहुत important होगा, अवरली चार्ट पे आपको क्या pattern दिख रहा है, आपको दिख रहा है कि bank nifty जो था, उसने trend line पे support लिया, लेकिन nifty ने क्या किया, nifty उससे ज़्यादा week है, तो उसने trend line को भी break कर दिया, लेकिन जब भी 90 degree fall आता है friends, 90 degree angle से जब भी fall आता है बजार के अंदर, तो हमेशा एक bounce आता है, हमेशा, यह याद रखिए, तो अब हम क्या करेंगे, अगर हमारे को next week, 17,520 से 17,600, यह जो एक उपर का level है, इसको ध्यान रखना है, यह अब resistance का का काम करेगा, support का क्या काम करेगा, 17,300, ठीक है, 17,300 से 17,600 का यह एक range बन गया, अब हम करेंगे क्या, अगर 17,300 ब्रेक कर दिया, तो हम 16,800 के लिए trade लेंगे, भाई बहुत बड़ा breakdown हो जाएगा, स्वरी, 17,100 के लिए trade लेंगे, 17,300 के नीचे 17,100 और उसके नीचे 16,800 बनेगा, 17,100 अभी एक major support है, ठीक है, हम लोग को करना क्या है, वो भी मैं आपको मंडे की जो analysis है, उसमें समझाता हूँ, ठीक, अभी वो start करते है, LCX 90 point down है, ठीक, अब बजार का नीचे का support क्या है, 17,300 से 17,320, 90 point क्या दिखा रहा है, कि जी 17,320 पे opening होगी, मैं roughly मालने ता हूँ, 17,300 से 320 के आसपस opening हो जाती है, according to the SGX, जो की very much possible भी है, अगर वो SGX गलत हो, सही हो, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर, लेकिन very much possible, तो पहला scenario यह है, कि अगर मंडे को 17,300 से 320 पे opening हो गई, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम price action watch करेंगे, stop loss 17,250 का लगाके, यहाँ पर सीधा call में बैठेंगे, और हमारा target होगा, 17,370 और उसके उपर 17,430, तो उम्मीद यह है, कि उस दिन flat हो जाएगा market, अगर नीचे जाता है, तो उस दिन बजार flat हो जाएगा, पैनिक करके, कोई अगर positional long में बैटा हो, तो काटिएगा मत, पूरी उम्मीद है, बजार के flat होने की, बजार flat open directly हो जाएगा, यह भी हो सकता है, तो 17,420 से 17,450 के zone में अगर resistance face करा, तो फिर हम लोग short कर देंगे 17,330 के लिए, तो लेकिन उसमें एक condition है, कि 5 मेर यह 15 मिनट चाट पे एक लाल candle form हो जाए, जो की 17,420 की नीचे जाके closing दे दे, यह ना हो कि 17,450 पे लिए हम cell मार दें और वो आये नहीं नीचे, 17,420 के नीचे वो 5 मिनट यह 15 मिनट की zone से भी candle बनेगी, मैं दोनों टाइम फरेम इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि बजार बहुत volatile हैं इस वाक, तो कुछ पता नहीं है कि 5 मिनट में ही वो अपना काम कर या 10 मिनट लगाए या 15 मिनट लगाए तो 5 से 15 मिनट के बीच में अगर वो एक ऐसी candle बनाता है जो कि 17,420 के नीचे close हो जाती है तो हम उसके उपर का stop loss लगाएंगे और अपना short trade active करेंगे 17,330 के लिए एक scenario और है कि 17,420 से 17,450 के उपर ही trade करने लग जाए वो भी हो सकता है तो फिर हम क्या करेंगे तुरंत call में बैठ जाएंगे फिर हम लोग क्या करेंगे हमारा क्या target होगा हमारा target होगा 17,530 और फिर उसके उपर 17,530 से 17,600 का zone हम call में बैठेंगे और उसके नीचे का stop loss लग अब 17,530 जिनको लेना है वो लोग 30 से 40 पॉंट का stop loss लगा लिजे जिनने 17,530 से 600 के लिए बैठना है वो फिर उसके stop loss बढ़ा कर सकते है रिस्क रिवर्ड अपने इसाब से manage कर लिजेगा पर मुझे उम्मीद है कि 17,490 के नीचे आना नीच चाहिए अगर 17,420 से 17,450 के उ 17,20,420 से 450 के उपर निकल गया तो फिर वो 390 के नीचे आएगा नहीं आना नीच चाहिए तो हमारी daily की analysis भी हो गई इसके साथ friends weekly analysis भी हो गई तो हमारी analysis अगले दिन की तियारी के लिए होती है market hours में दुबारा आपको level देखने की ज़रूत पड़े देख लीजेगा तो friends हमेशा की तरह सबसे एक request कि जो लोग चैनल पर नए हैं subscribe का button दबा लें bell notification का on भी कर लें जिससे उनको सबी आने वाली videos की notification मिलती रहे हम लोग daily analysis करते हैं चैनल के उपर तो आपको daily trading help मिलेगी और वीडियो पसंद आए तो like और share ज़रूर कर दीचेगा friends ठीक है friends thank you thank you very much thank you